हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल EduKimi पे और मैं हूँ चंचल। तो फ्रेंड्स, लास्ट टाइम हमने पढ़ा था कॉमन noun और प्रॉपर noun. जैसा कि आप जानते हैं हमारी noun की सीरीज़ चल रही है, और अगर आप नहीं जानते हैं, मेरा मतलब अगर आप अभी-अभी हमसे जुड़े हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऊपर आई बटन पे क्लिक करके पुराने वीडियोस देख लीजिए। और अगर आप हमसे पहले से ही जुड़े हुए हैं तो आप जानते हैं कि हमारी noun सीरीज़ चल रही है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Collective Noun और Material Noun. तो फटाफट से एक थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं प्रॉपर noun और कॉमन noun. प्रॉपर noun हमने पढ़ा था, प्रॉपर noun होता है किसी व्यक्ति विशेष का नाम, जैसे राम, सीता, या फिर हम बोलते हैं कार, या फिर हम बोलते हैं ब्लू, ब्लू कलर। तो किसी व्यक्ति विशेष या किसी विशेष चीज़ की हम बात करते हैं वो होता है प्रॉपर noun. और कॉमन noun क्या होता है? जो भी किसी वर्ग से आता है, जिसकी कोई क्लास होती है, जैसे बॉयज़। बॉयज़ कोई भी हो सकते हैं, किसी भी बॉयज़ को हम बोल सकते हैं, कोई किसी स्पेसिफिक किसी पर्टिकुलर व्यक्ति की हम बात नहीं कर रहे हैं, कोई भी लड़का हो सकता है। जैसा कि अगर हम बोलते हैं कंट्री, तो कोई भी कंट्री हो सकती है, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, कोई भी कंट्री हो सकती है। तो जिसके, जिसे हम जब किसी व्यक्ति विशेष की बात नहीं कर रहे हैं, किसी वर्ग की, किसी क्लास की बात कर रहे हैं, तो वो होता है हमारा कॉमन noun. तो अब चलते हैं अपने आगे के noun की तरफ बिना देरी के बिना। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो चलते हैं अपने Material Noun की तरफ। अब Material Noun क्या होता है? पहली बात तो noun का मतलब ही होता है नाम, किसी भी चीज़ का नाम। अब हम यहाँ बात कर रहे हैं Material Noun की, तो जाहिर सी बात है नाम किसका, किसी मटेरियल का। किसी भी मटेरियल का नाम जिससे कोई चीज़ें बनती है, name of a material out of which things are made, material और सब्सटेंस, कुछ भी आप कह सकते हैं। इसको समझते हैं एग्जाम्पल से। जैसे कि अगर हम बात करें गोल्ड, सिल्वर, गोल्ड से हमारी चीज़ें बनती है, रिंग्स बनती हैं, ऑर्नामेंट्स बनते हैं। सिल्वर से भी हमारी चीज़ें बनती हैं और चांदी के बर्तन भी होते हैं, पूजा में भी यूज़ होते हैं, बहुत जगह यूज़ होते हैं। तो ये रॉ मटेरियल, जिस भी चीज़ से कोई चीज़ें हम बना रहे हैं उसको हम बोलते हैं Material Noun. तो उस मटेरियल को बोलते हैं Material Noun. और ये मोस्टली होते हैं नेचुरल, गॉड मेड। जैसे कि आपको होता है आयरन, मिल्क, वाटर, सैंड, ये सब चीज़ें हमने नहीं बनाई है, ये हमें कुदरत से मिली हैं, ये भगवान ने हमें दी हैं। इसीलिए आप ये भी कह सकते हैं कि ये अनकाउंटेबल noun की श्रेणी में आते हैं, इनको हम काउंट नहीं कर सकते। क्या आप पानी को काउंट कर सकते हैं? क्या आप आयरन को काउंट कर सकते हैं? इनको हम काउंट नहीं कर सकते, but at the same time हम इनको वे कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। जैसे क्या आप कह सकते हैं 2 मिल्क, 3 मिल्क? नहीं ना, बट आप ये बोल सकते हैं 2 लीटर्स ऑफ मिल्क या 5 लीटर्स ऑफ मिल्क, तो ऐसे तो हम इसको बोल सकते हैं। या फिर अगर आप बात करें गोल्ड की, सिल्वर की, तो इनको भी हम वे कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, बट हम इनको काउंट नहीं कर सकते। हम ऐसे नहीं बोल सकते 2 सोना, 3 सोना, 4 सोना, क्या हम ऐसे बोल सकते हैं? ऐसे हम नहीं बोल सकते हैं।
शुगर, क्या आप शुगर को बोल सकते हैं two sugar, three sugar? But आप इसको ऐसे बोल सकते हैं ना, one K G of sugar, two K G of sugar. तो ऐसे ही ये जितने भी noun हैं हमारे Material Noun, ये मोस्टली अनकाउंटेबल होते हैं, इनको हम डिवाइड नहीं कर सकते, इनको हम काउंट नहीं कर सकते। तो और इसमें एक बात और भी है कि अगर आप ध्यान से देखें तो जैसे हम बोलते हैं मिल्क, चीज़, कर्ड। अब मिल्क यहाँ पे Material Noun है क्योंकि मिल्क से कर्ड और चीज़ बन रहा है, बट कर्ड और चीज़ नहीं है, मतलब कर्ड मतलब दही, ये आपके Material Noun नहीं है क्योंकि रॉ मटेरियल क्या है, कर्ड किससे बना है, दही किससे बना है, मिल्क से, दूध से। तो दूध आपका यहाँ पे Material Noun है। अगर हम दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं रिंग का, गोल्ड रिंग, तो गोल्ड रिंग, रिंग हमारा Material Noun नहीं है क्योंकि रिंग हमारा फिनिश्ड प्रोडक्ट है। ये रिंग बनी किससे है? ये रिंग बनी है गोल्ड से, ये रिंग बनी है गोल्ड से, तो गोल्ड हमारा Material Noun है। वैसे ही अगर मैं कहूँ कि आपकी सिल्वर ट्रे, सिल्वर ट्रे चांदी की कोई बर्तन या चांदी की प्लेट, तो चांदी की प्लेट आपका Material Noun नहीं है क्योंकि प्लेट आपका फिनिश्ड प्रोडक्ट है, पर वो बना किससे है? बना है सिल्वर से। या मैं कहूँ नींबू पानी, नींबू पानी किससे बना है? नींबू पानी में नींबू भी है, पानी भी है, तो रॉ मटेरियल इसमें क्या है? पानी। जो पानी है हमारा नेचुरल, हमें नेचर से मिला है, तो रॉ मटेरियल यहाँ पे पानी। तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि एक तो ये जितने भी हमारे Material Noun हैं ये मेजरली मोस्टली अनकाउंटेबल होते हैं, उनको हम काउंट नहीं कर सकते, पर हम इनको मेजर और वे कर सकते हैं, इनको हम नाप तोल सकते हैं। और दूसरी बात, ये मोस्टली हमारे नेचर से हमें मिले हैं। और एग्जाम्पल मैंने आपको बता ही दिए, तो ये ज़रूर याद रखिएगा कि जो रॉ मटेरियल है वो Material Noun होता है, जो फिनिश्ड प्रोडक्ट है वो हमारा Material Noun नहीं है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा Collective Noun। जैसा कि वर्ड में ही है कलेक्टिव, कलेक्शन मतलब समूह, कुछ चीज़ इकट्ठा होना, मतलब इसको हम बोल सकते हैं the name of group of people, animals और थिंग्स। किसी भी, किसी भी समूह के नाम को हम बोलते हैं Collective Noun। इसको हम जानते हैं एग्जाम्पल से। जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जब एक क्लास में होते हैं तो चाहे वो गर्ल्स हों चाहे वो बॉयज़ हों, उस पूरे ग्रुप को हम क्या बोलते हैं? क्लास। उस पूरे ग्रुप को हम क्या बोलते हैं? क्लास। चाहे वो गर्ल्स कॉलेज में हो, चाहे वो बॉयज़ कॉलेज में हो या स्कूल में हो, गर्ल्स स्कूल बॉयज़ स्कूल, पर कोई भी सारे स्टूडेंट्स जब एक साथ बैठे हैं, कोई ले रहे हैं, कोई लेक्चर ले रहे हैं या पढ़ रहे हैं, तो उसको हम बोलते हैं क्लास। तो क्लास हमारा यहाँ पे हो गया Collective Noun। किसी भी ग्रुप को हम बोलेंगे Collective Noun। और examples लेते हैं, जैसे कि बंच ऑफ कीज़। अगर एक चाबी है तो हम बोलेंगे की, लेकिन अगर चाबियों का गुच्छा है हमारे पास तो हम बोलेंगे बंच ऑफ कीज़। इसमें बंच हमारा Collective Noun है, ये यहाँ पे दर्शा रहा है कि चाबियों का गुच्छा है हमारे पास। और इसी से दूसरा आता है हमारा ग्रेप्स। ग्रेप्स के लिए भी हम यूज़ करते हैं बंच ऑफ ग्रेप्स, तो बंच यहाँ पे हमारा है अगेन Collective Noun।
अब एक प्लेयर होता है हम बोलते हैं प्लेयर, लेकिन जब बहुत सारे प्लेयर्स होते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं? टीम। यस, ये तो आप सभी जानते हैं, टीम, टीम ऑफ प्लेयर्स। जब बहुत सारे प्लेयर्स की हम बात कर रहे हैं जो कि एक ग्रुप में हैं तो उनको हम बोलते हैं टीम, टीम ऑफ प्लेयर्स। और टीम है यहाँ पे हमारा Collective noun. यस, और जैसा हम बीज के लिए यूज़ करते हैं स्वॉर्म ऑफ बीज, मधुमक्खी के लिए स्वॉर्म ऑफ बीज। और हम बोल सकते हैं patrol of policeman, patrol of policeman. Patrol यहाँ पे है हमारा Collective noun. लेकिन फ्रेंड्स ये पेट्रोल हमारा वो वाला पेट्रोल नहीं है जो हम गाड़ियों में यूज़ करते हैं, जो हम गाड़ियों में भरवाते हैं पेट्रोल डीजल, ये वो नहीं है। ये है हमारा P A T R O L, जो कि होता है जब किसी एरिया में गश्त लगाते हैं पुलिस वाले, उसको हम बोलते हैं patrolling, P A T R O L L I N G, patrolling. तो पेट्रोल यहाँ पे है हमारा Collective noun. वैसे इस पे हम एक आगे वीडियो बनाने वाले हैं होमोफोन्स का, और पीछे भी हमने कई होमोफोन्स के वीडियोस बनाए हैं। अगर आप चाहते हैं तो आप PLAYLIST में जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं। और इसके बाद जो आगे वीडियो आने वाला है उसको भी ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वो ही ऐसा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है इन होमोफोन्स को लेके। तो अभी आगे बढ़ते हैं और एक आध और एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे कि अगर शेरों के झुंड को हम बोलेंगे, बहुत सारे शेर जा रहे हैं, तो शेरों को झुंड को हम बोलेंगे pride of lions, pride of lions. Pride है यहाँ पे हमारा Collective noun. अब चलते हैं बुके पे। आप सभी ने सुना है बुके। बुके क्या होता है? हमारा फूलों का गुच्छा, या कह सकते हैं बहुत सारे फूलों को हम इकट्ठा करते हैं एक साथ, उसको हम बोलते हैं बुके, बुके ऑफ फ्लावर्स। तो फ्लावर्स के झुंड को, समूह को हम बोल रहे हैं यहाँ पे बुके। तो बुके है हमारा यहाँ पे Collective noun. तो देखा आपने बहुत सारे Collective noun हैं, इनका एक पर्टिकुलर वर्ड होता है जिसे जो हम अलग-अलग जगह पे यूज़ करते हैं। और जैसे कि गुस्साई हुई भीड़ के लिए हम यूज़ करते हैं मॉब। मॉब, मॉब क्या होता है? जब कोई भीड़ कहीं पे इकट्ठी है लेकिन अचानक से वहाँ पे कुछ ऐसा हो जाता है जहाँ से भीड़ एकदम गुस्से में आ जाती है, तो उस भीड़ के लिए हम यूज़ करते हैं मॉब। एक जनरल भीड़ के लिए हम यूज़ करते हैं क्राउड। तो ये डिपेंड करता है आप किस चीज़ के लिए क्या यूज़, क्या यूज़ कर रहे हैं, उस अकॉर्डिंगली वो वर्ड वहाँ पे यूज़ किया जाता है। जैसे कि अगर कभी कहीं रावण जल रहा है, वहाँ पे भीड़ है, तो उसको हम बोलते हैं जनरल क्राउड, क्राउड है वो, मतलब जनरल भीड़ है, नॉर्मल भीड़ है। लेकिन अगर वहाँ पे अचानक से कोई भगदड़ मच जाती है या ऐसा कुछ हो जाता है जिससे कोई भगदड़ हो गई, तो उसको हम बोलते हैं मॉब, क्योंकि वो भीड़ गुस्से में आ गई या भीड़ में एकदम भगदड़ मच गई, तो गुस्साई हुई भीड़ हो गई, तो उसको हम बोलते हैं मॉब।
तो डिपेंड करता है क्या सिचुएशन है, उसके अकॉर्डिंग भी ये वर्ड्स कई बार चेंज होते रहते हैं। जैसे कि अगर कोई शो चल रहा है और बहुत सारे लोग उसको देख रहे हैं तो उस भीड़ को हम बोलते हैं ऑडियंस, उस भीड़ को हम बोलते हैं ऑडियंस। तो ऐसे ही मैंने कहा, डिपेंड करता है हम किस सिचुएशन में क्या यूज़ कर रहे हैं, और इसीलिए हमें ये सारे वर्ड्स लर्न करने पड़ेंगे। यस, ये सारे वर्ड्स हमें लर्न करने पड़ेंगे और ये आपको कहीं से भी मिल सकते हैं। आप कहीं से भी जाके इनको गूगल से या कहीं से भी सर्च करके इनको लर्न कर सकते हैं। बस आपको मतलब समझ आना चाहिए कि जो भी समूह को दर्शाता है, जो भी ग्रुप को दर्शाता है, उसे हम बोलते हैं Collective Noun. तो आई एम श्योर आपको Material Noun और Collective Noun आज के वीडियो में बहुत क्लियर हो गया होगा। और उसके बाद भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के हमें पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं, मैं श्योरली आपका जवाब दूंगी। और इससे पहले कि हम जाएं, अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसको लाइक भी कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले जाके इसको सब्सक्राइब कीजिए। और keep practicing with us. Till then bye.